नाश्ते में समोसा ट्राई कर लिए, कचौड़ी बना लिए, पकौड़ी बना लिए, लेकिन अगर आपको बिल्कुल ही कम समय में और बिल्कुल ही अट्रैक्टिव दिखने वाले नाश्ते अगर बनाने का मन है ना तो इस रेसिपी को पूरा देखिए। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से इस रेसिपी को बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं इस नाश्ते की टेस्टी वाली रेसिपी से। तो सबसे पहले इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने डाला है गेहूँ के आटा। आपको जितना बनाना है ले सकते हैं। थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया है कलौंजी और इसे थोड़ा सा बाज़ार जैसा टेस्टी करने के लिए मैंने डाल दिया बहुत ही कम मैदा। उसके बाद आपको डाल देना है अजवाइन, थोड़ा सा क्रश करके स्वाद अनुसार नमक। नाश्ते को खस्ता बनाने के लिए मैंने डाल दिया है इसमें रिफाइंड तेल और अच्छी तरह से क्या करना है, आटे के साथ इसे मिक्स कर लेना है। बिल्कुल ही परफेक्टली मोइन के जैसे मिक्स करना है और अच्छी तरह से ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे क्या करना है, आपको आटा लगा के सेट कर लेना है। और आटा कैसे लगाना है, हल्का सा आपको पानी लेना है और पानी में बिल्कुल ही हल्का हल्का लेके बिल्कुल ही टाइट, ना ज़्यादा डो गीला होना चाहिए ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए, ये बात का ध्यान रखना है। और आटे को आराम से इसे लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने आटे को लगा लिया है। चाहे तो पाँच मिनट रेस्ट के लिए भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप इसी तरह भी बना सकते हैं। उसके बाद लेना है उबले हुए आलू। तो मैंने उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है, मैंने दो उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है। आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं, जैसे नाश्ता बना रहे हैं उसी हिसाब से आप क्वान्टिटी सेट कर सकते हैं। तो आलू को अच्छी तरह से मैश कर दिया है, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। उसके बाद मैंने हरी वाली मिर्च डाल दी है। उसके बाद आपको डालना है प्याज, इससे इसका जो टेस्ट है कई गुना बढ़ जाता है। अगर आपके पास धनिया पत्ती है तो ज़रूर डालिए। थोड़ा सा मैंने कलर बढ़ाने के लिए हल्दी पाउडर यूज किया है, मिर्ची का पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, ये सब थोड़े-थोड़े मात्रा में आपको मसाले को दे देना है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और हाँ, काली मिर्च को थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है गरम मसाले और लीजिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। अब क्या करना है, इसमें हम लोग को क्या करना है, बहुत ही कम तेल सोके, इसके लिए एक मैं ट्रिक बताने वाली हूँ। तो आपको डाल देने हैं इसमें थोड़ा सा, ये देखिए कॉर्नफ्लावर का पाउडर नहीं है तो अरारोट का भी पाउडर डाल सकते हैं, नहीं है तो हल्का सा मैदा भी डाल सकते हैं। इससे क्या हो जाएगा, जब तेल में से फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही कम तेल सोखने वाले हैं, इसीलिए मैंने इस चीज़ों को मिलाया है। नहीं है तो चावल का आटा भी मिला सकते हैं, इससे जो नाश्ता है ना बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो अच्छी तरह से ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब क्या करना है, आगे की तैयारी करना है। तो अगर इस तरह की रेसिपी आप और भी ज़्यादा देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो लीजिए मैंने आटे को अच्छी तरह से छोटे साइज में गोला बना लिया है और इसे क्या करना है, कटोरी नुमा शेप दे देनी है। ये देखिए बहुत ही ईजी तरीके से मैं बनाने वाली हूँ इस डिज़ाइन को। तो ये देखिए कटोरी नुमा शेप मैंने दे दिया है और कटोरी परफेक्टली हमारी बन चुकी है। फिर क्या करना है, आलू के थोड़ा सा पोर्शन लेना है और अच्छी तरह से स्टफिंग में इसे डाल देना है। जैसे आलू की रोटी बनाते हैं ना, बस उसी तरह इसे भी आपको अच्छी तरह से सेट कर लेना है। तो ये देखिए भर भर के मैंने आलू के पोर्शन डाले हैं और अच्छी तरह से इसे गोला में अच्छी तरह से बंध दिया जाना चाहिए। ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इस फ्लावर के डिज़ाइन को बनाने वाली हूँ। तो अच्छी तरह से ये देखिए गोला फिर से कर लेना है और हल्का सा आपको आटा इसके ऊपर छिड़क देना है। उसके बाद क्या करना है, इसे अच्छी तरह से थोड़ा सा बेल लेना है। मैंने ये थोड़ा सा स्किप कर दिया है जल्दी दिखाने के लिए। और ये देखिए जैसे एक साइड मैंने कट लगाया है ना, वही बराबर में आपको दूसरा कट लगाना है और उसी तरह आपको चारों साइड से आप आराम से इसे कट लगा सकते हैं। अब इसे पत्ते के शेप में मैं बनाने वाली हूँ। तो क्या करना है, ये देखिए थोड़ा सा मैंने डाल दिया है तेल और तेल से अच्छी तरह से इसे क्या करना है, ये देखिए दोनों ओथी को उठाना है और अच्छी तरह से आटे को जो कोने हैं उसे उठा के आपको पंखुड़ी के शेप में बना लेनी है। अगर दिक्कत हो रही है तो थोड़ा सा चाकू से आप बीच में कट भी कर सकते हैं, उसके बाद आप सेट कर सकते हैं। बहुत ही ईजी वाली ये जो रेसिपी है बन के तैयार होती है और डिज़ाइन भी कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, कोई भी मुश्किल नहीं आएगी। आप चाहे तो इसे बार बार बना भी सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए इसी तरह से आप डिज़ाइन को सभी ओर से अच्छी तरह से ये देखिए पंखुड़ी के रूप में सेट कर लेना है। तो ये देखिए एक डिज़ाइन हमारा बन चुका है। आप चाहे तो बीच में इसके लौंग भी लगा सकते हैं, तिल लगा सकते हैं या धनिया पत्ती से भी थोड़ा सा इसे आप डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये लीजिए एक डिज़ाइन हमारा बन चुका है, बिल्कुल ही फ्लावर नुमा डिज़ाइन है ये। आपको अगर अभी भी ये डिज़ाइन अच्छा लगा है तो आप एक लाइक अभी कर सकते हैं और इसे मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी। अगर आपने लॉन्ग रेसिपी देख ली है और आपको जल्दी जल्दी सीखने का मन है तो आप शॉर्ट रेसिपी जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारा परफेक्टली बन चुका है। अब चलिए इसे तल लेते हैं। अगर तलेंगे भी ना तो एक भी ये डिज़ाइन खुलने वाले नहीं है, इस तरह से मैं तलने वाली हूँ। तो मीडियम फ्लेम पर मैंने तेल को गर्म कर दिया है और इसे अच्छी तरह से आपको सेक लेना है। जैसे एक साइड सेके उसके बाद ऊपर से तेल के छींटे डालने हैं और अच्छी तरह से दोनों से अच्छी तरह से सेक लेना है। और ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और तेल देख लीजिए एक भी गंदा नहीं हुआ है हमारा। यही सीक्रेट ट्रिक होती है। तो बहुत ही टेस्टी हमारे नाश्ता तैयार। कच्चे केले से आज मैं आपको चटकारेदार रेसिपी बताने वाली हूँ, वो भी बहुत ही कम मेहनत में और कम समय में। तो चलिए शुरू करते हैं इस कच्चे केले की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। अगर आपको भी टेस्टी खाने बनाने का शौक है ना और थोड़े से सजावट के साथ बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर कच्चे केले की रेसिपी अगर नहीं भी पसंद आती है ना तो वो भी खाने के दीवाने हो जाएँगे अगर अच्छे तरीके से बनाएँगे और थोड़े से इसे डेकोरेशन कर देंगे जैसे मैंने किया है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो सबसे पहले आपको कच्चे केले लेने हैं और इसे उबाल लेना है। उबालने के बाद मैं इस वीडियो को बना रही हूँ, आप उबाल के रख लीजिए और इसे अच्छी तरह से जितने भी छिलके हैं आराम से आप पहले छील लेना है। और छीलने के बाद क्या करना है, आपको लेने हैं कद्दूकस करने वाले पिलर और अच्छी तरह से इसे आपको कद्दूकस कर लेना है। तो ये देखिए मैंने छोटे छोटे टुकड़े को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है ताकि इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से जितने भी मसाले डाले ना अच्छी तरह से सेट हो जाए। आप चाहे तो अच्छी तरह से इसे प्रेस करके भी तोड़ सकते हैं, आपकी मर्जी है, जैसे भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद अब टेस्टी बनाने के लिए अब मैं इसमें क्या डालने वाली हूँ, तो आपको डाल देना है आमचूर का पाउडर। ये देखिए तीन से चार मेरे पास छोटे छोटे केले थे तो मैंने उसमें आमचूर का पाउडर डाला है, थोड़ा सा प्याज डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाला है। थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है धनिया के पत्ते, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, ज़रूर डालिए। मैंने लाल और हरी वाली मिर्च भी डाली है और मिर्च के पाउडर भी डाले हैं। थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है ये देखिए काली मिर्च का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और सभी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेने पड़ेंगे। कच्चे केले से मैंने और भी बहुत सारे नाश्ते बनाए हैं, जाके मेरे वीडियो में देख सकती है, बिल्कुल ही अलग तरीके से वो भी बने हैं। और अगर आप चिप्स बनाना चाहते हैं और कभी भी आपकी चिप्स कच्चे केले की अच्छी नहीं बनती है ना, तो एक ही बार में परफेक्ट बनेगी। मेरे वीडियो में जाकर ज़रूर देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से मैंने बनाया है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़े थोड़े पोर्शन लेने हैं, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो मैंने नींबू के साइज़ के अच्छी तरह से पोर्शन लिए हैं और अच्छी तरह से आपको जो भी डिज़ाइन आता है आप आराम से बना सकते हैं। तो मैंने टिक्की का शेप दे दिया है। थोड़े से कोशिश करें कि चपटे ही डिज़ाइन में बनाना है ताकि इसमें बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पनेस आ जाए। और तो लीजिए परफेक्ट सा शेप हमारा तैयार हो चुका है। अब चलिए इसे और भी टेस्टी मैं बनाने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले डाल देना है थोड़ा सा प्याज। ये देखिए बारीक कटे हुए थे मेरे पास रखे हुए, मैंने इसे थोड़ा सा डाल दिया है। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने लाल और हरी मिर्च को डाला है ताकि जो ऊपर का डेकोरेशन है ना वो भी चटकदार लगे। उसके बाद आपको डाल देने हैं धनिया के पत्ते, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मैंने डाला है। स्वाद अनुसार हल्का सा आपको नमक डालना है और आपको डाल देने हैं बेसन। जी हाँ दोस्तों, मैंने बेसन का यूज़ किया है। अगर एक टिक्की बनी है तो डेढ़ चम्मच कम से कम बेसन जाएँगे ही। और जैसे मैंने तीन टिक्की बनाए हैं तो आप जोड़ लीजिए कितना मैंने बेसन डाला है। उसके बाद थोड़ा सा रंग चढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें हल्दी का पाउडर। उसके बाद आपको डाल देना है थोड़ा सा कलौंजी और इसे और भी टेस्टी और अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें सफ़ेद वाले तिल। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा सा प्रेजेंटेशन होगा। अगर कभी भी आप इस तरह की रेसिपी नहीं बनाते हैं और सिंपल सी रेसिपी बनते हैं तो आप थोड़े से अट्रैक्टिव बना सकते हैं बहुत, ताकि जिसे कच्चे केले नहीं भी पसंद हो ना वो भी इस रेसिपी को मांग मांग के खाए, जितनी ये सुंदर लगेगी। तो अच्छी तरह से हल्का सा आपको पानी डालना है और बिल्कुल ही गाढ़ा सा आपको बेटर तैयार कर लेना है। अगर आपको नाश्ते को थोड़ा सा क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो आपको गर्मा गर्म तेल आधा चम्मच के करीब इसमें डाल देने पड़ेंगे। इससे ये जो नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। अगर आप बेसन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप इस नाश्ते को पूरी तरह से मैदा से भी बना सकते हैं या फिर आप सूजी से भी बना सकते हैं, आपकी मर्जी है, बहुत सारे चॉइस है आपके पास। तो अच्छी तरह से ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। और हाँ, इस तरह की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ये रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। तो ये देखिए बैटर हमारे तैयार हो चुके हैं और तेल भी अच्छी तरह से मैंने गर्म कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, ऊपर से इसे अच्छी तरह से कोटेड करना है। ये देखिए ये सिंपल तरीका हो गया। ऐसे हम लोग बहुत सारी वीडियो में बनाए हैं और बहुत सारे सिंपल रेसिपी में ऐसी तरह बनाते हैं, लेकिन इसे मैं अब थोड़ा सा सजाने वाली हूँ। तो कैसे सजाने वाली हूँ, तो मैंने बीच में डाल दिया धनिया के पत्ते और थोड़ा सा कलौंजी। इससे क्या हो जाएगा, जो नाश्ता है ना बिल्कुल ही अट्रैक्टिव दिखेगा और अगर आप किसी को भी खिलाएंगे ना तो आपकी तारीफ परफेक्टली बिल्कुल ही ज़्यादा होने वाली है। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह से डाल दिए हैं और इसे आपको ऊपर नीचे अच्छी तरह से तेल के छींटे मार देने हैं। इससे क्या हो जाएगा, जो नाश्ता है ना बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से बनाए, बिल्कुल ही स्मार्टली आप भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। वैसे मैंने बहुत सारी नाश्ते की रेसिपी डाली है बिल्कुल ही अलग अलग तरीके से। अगर नहीं देखी है तो एक बार जाके मेरे चैनल में देखिए, तो कम से कम आपको लाइक करना है या नहीं करना है, लेकिन एक बार आप जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने तीनों को लगा दिया है और अच्छी तरह से सेकने के बाद मैं इसे निकालने वाली हूँ। और देख लीजिए कितना प्यारा सा कलर आया है और दिखने में भी बिल्कुल ही अट्रैक्टिव है। जो कच्चे केले नहीं भी पसंद करते हैं वो भी इस नाश्ते के दीवाने हो जाएंगे। तो I hope ये रेसिपी बनाने का आइडिया और थोड़े से सजाने का आइडिया आपको काफ़ी पसंद आया होगा। आया है तो एक लाइक अभी भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में। बच्चे बड़े सभी के लिए बहुत ही हेल्दी तरीके से आज मैं नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे मैंने बनाया है मकई के दाने से। और मकई के दाने आपको पता है कि कितने हेल्दी होते हैं, तो मैंने यूज किया इसमें मीठे वाले मकई के दाने का। आप चाहे तो देसी वाले जो मकई होते हैं ना, उसके भी दाने का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसे थोड़ा सा पानी में डालना है और हल्का सा नमक डालना है और इसे उबलने के लिए छोड़ देना है। फिर लेना है आपको गेहूँ के आटे और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया है इसमें मैदा। आप चाहे तो गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाला है और थोड़ा सा तेल, ताकि ये जो नाश्ता है बिल्कुल ही खस्ता और क्रिस्पी बने। उसके बाद मैंने डाल दिया है थोड़ा सा अजवाइन और कलौंजी। इससे जो नाश्ते का टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाता है और पचने में भी आसानी हो जाती है। और ये देखिए सभी चीज़ों को आपको मिला लेना है और इसका बेहतरीन डो भी बना के तैयार कर लेना है। ये बिल्कुल ही पूरी तरीके से हेल्दी होने वाली है क्योंकि इसे मैंने बहुत ही कम तेल में बनाया है और आपको पता है मक्के में भी कितने फ़ायदे होते हैं और गेहूँ के आटे वैसे भी हेल्दी होते हैं। आप चाहे तो पूरा गेहूँ के आटे से ही बना सकते हैं बिना मैदा डाले। उसके बाद क्या करना है, जितने भी मक्के के दाने हैं ना सभी को सबसे पहले अलग कर लेना है। पानी बिल्कुल ही नहीं रहना चाहिए और अच्छी तरह से इसे निकाल लेना है। उसके बाद आपको मिक्सर के पोट लेना है और उसमें डाल देना है। अब क्या करने वाले हैं, इसे हल्का सा दरदरा सा पीसने वाले हैं। तो इसे थोड़ा सा टेस्टी किया जाए, उसके लिए मैंने डाल दिया है अदरक के टुकड़े और हरी मिर्च और अच्छी तरह से क्या करना है, पीस के मैंने तैयार कर लिया है। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डालना है और नमक डालने के बाद आपको थोड़ा सा अगर धनिया पत्ती है तो ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से आपको मिश्रित कर देना है। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है और इसे बच्चे घूम घूम के खाने वाले हैं इस नाश्ते को। जब भी आप एक बाइट खाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है और आटे भी मेरे तैयार हो चुके हैं। फिर क्या करना है, आपको पूरी से थोड़े से बड़े साइज में इसके लोए बना लेने हैं। ये देखिए मैं बना के दिखा रही हूँ। बस इसी तरह सभी लोए को आपको तैयार कर लेना है ताकि घूमते फिरते आराम से बच्चे खा सके। अगर आप नाश्ते में देना चाहते हैं तो आप रोटी के साइज में भी इसे बना सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी कोशिश कर रही हूँ कि छोटे छोटे बना के तैयार करूँ ताकि बच्चे इसे खेल खेल में खाना पसंद करें। और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और साथ साथ ये हेल्दी भी हो जाती है और पेट भरा भरा रहता है इससे। तो ये देखिए जितने भी लोहे हैं आराम से बना लेने हैं और थोड़ा सा मैंने आटा लगा दिया है और अच्छी तरह से मैं इसे अब बेलने वाले हूँ। तो ये देखिए गोल साइज में आपको अच्छी तरह से सबसे पहले बेल लेना है। अब चलिए इसमें बिल्कुल ही अलग तरीके से मैं इस नाश्ते को बनाने वाली हूँ। तो कैसे बनाने वाली हूँ बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो अच्छी तरह से पहले बेल लिया है और बच्चों की ये फेवरेट हो जाने वाली है। तो उसके बाद आपको लगा देने हैं थोड़ा सा तेल और उसके बाद अच्छी तरह से चारों ओर फैला देने हैं। उसके बाद जो मक्के के अच्छी तरह से पीसे थे ना, बस उसे आपको बीच में अच्छी तरह से सेट कर लेना है। ये देखिए अच्छी तरह से मैंने फिलिंग को पूरा नहीं भरना है, बीच में ही सेट होना है। और इसे थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें चीज़। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए, इससे इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और बच्चों की ये फेवरेट हो जाती है। नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं। अगर पनीर वगैरह है तो आप उसको भी डाल सकते हैं, नहीं है तो उसके बिना ही बना लीजिए। और अच्छी तरह से चारों ओर से इसे क्या करना है, जैसे मैं मोड़ रही हूँ ना, आपको उसी तरह मोड़ देना है। बिल्कुल ही पॉकेट साइज में ये नाश्ते बन के तैयार हो जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आराम से इसे बच्चे घूम घूम के खाने वाले हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, हल्का सा बेलन से इसे प्रेस कर देना है और इसी तरह आपको जितने भी है सभी को पहले तैयार कर लेना है। तो देखिए एक मैं और लगा के दिखाने वाली हूँ। तो इस तरह आपको डो को बीच में रख के बैटर को अच्छी तरह से फैला देना है और बस वही प्रोसेस में फिर से वही चीज़ करना है। तो अगर इसी तरह की आपको रेसिपी दिखने का मन हमेशा होता है और बहुत ही यूनिक तरीके से आप नाश्ता बनाना पसंद करती है ना, तो मेरे चैनल में बने रहिए। और ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सभी को बना लिया है। तो जितने भी है सभी को आपको इसी तरह तैयार कर लेना है। अब क्या करना है, बहुत ही कम तेल में इस रेसिपी को मैं बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको लोहे के तवे लेने हैं, नॉन स्टिक है तो नॉन स्टिक भी ले सकते हैं। और उसमें क्या करना है, चारों ओर से आपको उलट पुलट के सेक लेना है, तेल वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। और उसे क्या करना है, अच्छी तरह से घुमा फिरा के सबसे पहले आपको सेक लेने हैं। इससे क्या हो जाएँगे, नाश्ते का जो टेस्ट है वो कई गुना बढ़ जाता है। इसीलिए सेकना आपको बहुत ही ज़रूरी है। गैस के फ्लेम थोड़ा सा लो कर दें और आराम से इसे चारों ओर से सेक सकते हैं आप। तो लीजिए मैंने चारों कोनों को अच्छी तरह से सेक लिया है घुमा फिरा के, और अच्छी तरह से ये सीख चुके हैं। उसके बाद आपको हल्का सा तेल लेना है, चाहे तो आप बटर से बना सकते हैं, घी डाल सकते हैं इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। तो आपको क्या करना है, अच्छी तरह से लगाना है हल्का सा और आराम से इसे घुमा फिरा के सेक लेना है। बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है और आपको पता ही है हेल्दी कितनी है। तो आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर इसे बच्चे घूम घूम के इसी तरह भी खा सकते हैं। तो आई होप ये टेस्टी वाले मक्के की रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। आई है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। चाहे घर में आ रहे हैं कोई मेहमान या फिर आप बच्चों के लिए कुछ हेल्दी बनाना चाहते हैं ना कम तेल में, तो ये नाश्ता बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगा। और इस नाश्ते को बनाने की खास बात यह है कि ये सिर्फ 10 मिनट में ही बन जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप घड़ी देख के बनाएंगे तो सिर्फ 10 मिनट लगने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस नाश्ते को बनाना। तो सबसे पहले आपको एक कटोरी सेट कर लेना है और कटोरी में मैंने रख दिए थे दही। ये देखिए दही है मेरे पास, मैंने दही लिए हैं आधा कटोरी से थोड़े से मेरे पास दही ज़्यादा थे, मैंने उसी का इस्तेमाल कर लिया है। और वही कटोरी से मैंने ले लिया है सूजी। जी हाँ, सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी बारीक आपकी मर्जी। और अच्छी तरह से क्या करना है, स्वाद अनुसार नमक डालना है। और दही में मैंने थोड़ा सा फिर से सूजी ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से दही से पूरा बैटर लगा लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से सेट कर लेना है। और हाँ, एक बात आपको ध्यान रखना है, जो कटोरी है ना, बस कटोरी का ही नाप का आपको इस्तेमाल करना है। कटोरी गिलास जो भी लेना है बस उसी से आपको पूरा मेजरमेंट करना है। और ये देखिए आटे को मैंने लगा लिया है, मसल मसल के अच्छी तरह से तैयार कर लिया। अगर मोटे होंगे तो थोड़े से दिक्कत होंगे, इसीलिए आपको थोड़ा सा अच्छी तरह से लगाना पड़ेगा। तो ये देखिए आटे हमारे लग चुके हैं। आप चाहे तो पाँच मिनट रेस्ट भी छोड़ सकते हैं, नहीं छोड़ना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं है। आपको क्या करना है, इसे बड़े साइज़ के मैं बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने बड़े साइज़ के गोले कर लिए हैं। और इस नाश्ते को बनाने के लिए चटपटा सा तीखा सा टेस्ट देने के लिए मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, लाल और हरी मिर्च लिए हैं, स्वाद अनुसार नमक लिए हैं, थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है जिससे ये नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। और सभी चीज़ों को क्या करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देना है बहुत ही शॉर्टकट तरीके से और कम तेल में ऐसा नाश्ता आपने कभी नहीं खाया होगा। और वैसे मैंने बहुत सारी डिफरेंट टाइप की नाश्ते की रेसिपी डाल रखी है। अगर डिज़ाइन वाले भी आपको नाश्ते पसंद आते हैं ना बेहतरीन डिज़ाइन वाले, तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है। अगर आपकी सब्जी टेस्टी भी नहीं बनती है तो वो भी रेसिपी है, आप जाके देख लीजिए। और ये देखिए अच्छी तरह से क्या करना, फिर लेना है बेलन, और बेलन में मैंने लगा दिया है हल्का सा तेल ताकि इसे बेले तो बिल्कुल भी ना चिपके। और ये जो हल्का सा तेल था मैंने सूजी के ऊपर भी लगा दिया है। और अच्छी तरह से क्या करना है, धीरे धीरे आपको बेलना है। थोड़े से क्रैक होंगे लेकिन कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप अच्छी तरह से बेलते रहे। थोड़ा सा पतला कर ले, जितना पतला करेंगे उतना ये लेयर बाय लेयर अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाएगा। आपके ऊपर है, जितना आप बेल सक रहे हैं उतने हिसाब से आप देख सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से मैं बेल रही हूँ, आपको भी इसी तरह से बेल के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए साइड साइड से थोड़े से फट चुके हैं तो आपको हाथों की मदद से ही अच्छी तरह से सेट कर लेना है। ये देखिए सूजी है, आराम से सेट हो जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और ऐसा नहीं है कि फट गए हैं तो अच्छे नहीं बनेंगे, बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं आती है। और अच्छी तरह से मैंने बेल लिया। ये देखिए अच्छी तरह से बेलने के बाद अब आपको करने वाले हैं इसे और भी टेस्टी और चटकारेदार। अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो बच्चे के लिए मैं स्पेशल चीज़ बताने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। और अगर बड़े आदमियों के लिए बना रहे हैं, थोड़े से गेस्ट वगैरह के लिए, तो उसके लिए भी अलग सा ऑप्शन मैं बताने वाली हूँ। दोनों ऑप्शन है आपके पास, जो भी आपके पास है उसे आप बना सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से बेल लिया है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आपको टोमेटो केचप लगा के बनाना है, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और बड़े के लिए बना रहे हैं तो धनिया पत्ती या पिज़्ज़ा सॉस वगैरह जो भी है ना आपके पास, चटनी वगैरह कुछ भी हो, आप थोड़ा सा लगा दीजिए। इससे क्या हो जाएगा, जो नाश्ता है ना बहुत ही बेटर बनता है और जो इसका स्पाइसनेस वाला जो टेस्ट होता है कई गुना बढ़ जाता है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने लगा लिए हैं। उसके बाद मैंने आलू को लगा दिया है। ये देखिए आलू को भी अच्छी तरह से चारों ओर फैला के लगाना है। धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती भी डाल दीजिए, इससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। आप चाहे तो इसकी जगह पनीर भी ऐड कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, जो भी आप ऐड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं अपने फेवरेट सब्जियों के अनुसार। ये देखिए अच्छी तरह से बना लिया है। फिर आपको साइड से पकड़ने हैं और इसे आराम से आपको गोल गोल स्ट्रिप जैसे कर देना है। ये देखिए गोल गोल आराम से इसे मोड़ना है, रोल के साइज में आराम से मुड़ जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। हल्का सा अगर क्रैक भी आएगा ना तो आप हाथों की मदद से इसे सेट कर लीजिएगा। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मोड़ दिए हैं। हल्का सा क्या हो गया है, थोड़े से ये देखिए थोड़े से मेरे आलू निकल चुके हैं, तो आलू को भी इसके ऊपर ही लगा देंगे, इसे फेंकने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और अच्छी तरह से इसे सेट कर लिया। ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सेट कर लिया है। फिर क्या करना है, मैंने उबलने के लिए पानी रख दिया है क्योंकि इस नाश्ते को बहुत ही कम तेल में मैं बनाने वाली हूँ, इसे मैं भाप के बनाने वाली हूँ। तो पानी मैंने उबलने के लिए रख दिया है और उसके ऊपर आपको क्या करना है, ये देखिए अच्छी तरह से निकालना है और स्टेनर के ऊपर ही आपको इसे रख देना है और अच्छी तरह से सेट कर लेना है। और 10 से 12 मिनट बिल्कुल ही गैस की फ्लेम हाई रहेगी और अच्छी तरह से पका लेना है। ये देखिए 10 मिनट में ही अच्छी तरह से फूले फूले हमारे नाश्ते बन चुके हैं। आप चाहे तो इसे आप कट करके इसी तरह भी खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ठंडा होने दे, उसके बाद अब मैं इसे चलिए कटिंग करके दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और अच्छी तरह से सेट भी हो चुका है। फिर क्या करना है, फिर से एक चाकू लेनी है और आधा आधा इंच के गैप में आपको ये नाश्ते को बना लेना है। ये देखिए अच्छी तरह से रोल वाले जो नाश्ते होते हैं ना, बहुत सारे मैंने रोल वाले नाश्ते डाल रखे हैं, नहीं देखा है तो जाके देखिए मेरे चैनल में, एक से एक आपको मिल जाएगी।
और इस रेसिपी को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी, अगर नहीं देखा है तो जाके आप एक मिनट वाली वीडियो देख सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कट कर लिया है। और हाँ, आप चाहे तो गूथे हुए आटे के रोटी या फिर बचे हुए चावल से नाश्ता कैसे बनाएं, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप एक भी सामान नहीं फेंकने वाले हैं। मेरे चैनल में बहुत सारी ऐसी रेसिपी है। तो ये देखिए हल्का सा मैंने तेल डाला है, फिर मैंने लिया है राई और सफ़ेद वाले तिल और एक आप मैंने लाल मिर्च ले लिए हैं। करी पत्ता है तो करी पत्ता भी डाल सकते हैं और इसे आपको दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लेना है। तो ये देखिए मैंने एक साइड अच्छी तरह से इसे क्रिस्पी होने के लिए छोड़ दिया है। उसके बाद आपको पलट लेना है और आप चाहे तो हल्का सा नमक इसके ऊपर से डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और बहुत सारे मेरे नाश्ते की रेसिपी है, आप जाके देख सकते हैं। इडली कैसे बनाए बचे हुए चावल की, ये पुरानी वीडियो है थोड़ी सी, जाके देख सकते हैं, एक भी सामान नहीं फेंकने वाले हैं। और इसी तरह रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए और सब्सक्राइब और लाइक करते ही जाइएगा। तो आई होप ये नाश्ते की रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। आई है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।